नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए ट्यूटोरियल में। आपने आज के ट्यूटोरियल में अपने सामने स्क्रीन पर बना हुआ जो कंपोनेंट आप देख रहे हैं, ये कंपोनेंट हम बनाएंगे आज Creo Parametric 5.0 पर। ये कंपोनेंट है एक आइस ट्रे। चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो पहले तो मैं इस फाइल को क्लोज़ कर देता हूँ। क्लोज़ करने के बाद दोस्तों, अभी इस वक्त जो स्क्रीन है आपके सामने, ये वो स्क्रीन है जब हम Creo Parametric 5.0 के आइकन पर डबल क्लिक करते हैं तो जो सबसे पहले आती है ये वही स्क्रीन है। यहाँ से मैंने न्यू पर क्लिक किया। न्यू के बाद यहाँ देखिए पार्ट पर ऑलरेडी चेक मार्क है, यहाँ सॉलिड पर चेक मार्क है। यहाँ से मुझे ये चेक मार्क हटाना, यूज़ डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट, मैंने इसे हटा दिया। ओके पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद एक लिस्ट सामने आती है। इस लिस्ट में से हमें लेना है M M N S part solid. इसे सेलेक्ट करने के बाद हम ओके पर क्लिक करेंगे। अब जो फाइल हमारे सामने ओपन हुई है, इसमें जो भी हम कंपोनेंट बनाएंगे उसकी यूनिट होगी एम एम। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ से मैंने सेलेक्ट ऑल इस पर क्लिक किया। देखिए सारे प्लेन्स विजिबल हो गए, ये स्पिन सेंटर विजिबल हो गया। जनरली जब हम ओपन करते हैं फाइल को तो ये हमें दिखाई देता है पहले से। इससे पिछला वाला कंपोनेंट मैंने आपको दिखाना था, इस वजह से मैंने इसे ऑफ कर दिया था। ये आपको पहले से ऑन मिलेगा सब कुछ। चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ से मैंने देखिए एक्सट्रूड पर क्लिक किया। एक्सट्रूड पर क्लिक करने के बाद देखिए ये जो प्लेन है मेरे सामने, टॉप प्लेन, इस पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ से स्केच व्यू पर क्लिक किया। स्केच व्यू पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ से लेंगे रेक्टेंगल। रेक्टेंगल हमने ले लिया सेंटर रेक्टेंगल। ये देखिए बीच में ये है सेंटर, सेंटर पर क्लिक किया और एक क्लिक यहाँ बाहर जाके कर दिया और एस्केप दबाकर कमांड से बाहर निकल आए। इसकी जो लेंथ है इसे हमने कर दिया 259 और जो इसकी ये विड्थ है या हाइट कहिए इसे हमने कर दिया 100। ये एक रेक्टेंगल बनकर हमारे सामने आ गया। यहाँ से मैंने ओके पर क्लिक किया। ओके पर क्लिक करने के बाद मैं कंट्रोल के साथ डी प्रेस करता हूँ तो देखिए डिफ़ॉल्ट ओरिएंटेशन हमें यहाँ से दिखाई देने लगता है। अब इसके बाद मैं यहाँ से ये फ्लिप करके इसकी जो थिकनेस वाली साइड है उसे चेंज कर देता हूँ, मतलब कि हम इस प्लेन के नीचे ही इसको एक्सट्रूड करेंगे। यहाँ से मैंने वैल्यू ले ली थिकनेस की 50, 50 टाइप करके एंटर प्रेस कर दिया और यहाँ से ओके पर क्लिक किया तो ये एक देखिए रेक्टेंगुलर बार हमारे सामने बनी हुई नज़र आ रही है। चलिए अब हम इसके आगे क्या करेंगे, फिर से एक्सट्रूड पर क्लिक करेंगे। इस बार प्लेन की जगह हम इस सरफेस पर क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ये सरफेस हाईलाइट होगी इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ से स्केच व्यू पर क्लिक करेंगे। अगला थोड़ा सा इसको जूम करके, जूम इन करके बड़ा कर लेते हैं। जूम इन जूम आउट के लिए स्क्रॉल जो बटन है उसे हम घुमाएंगे इधर उधर, मतलब आगे पीछे की तरफ घुमाएंगे, उससे जूम इन जूम आउट होगा। यहाँ पर एक बार फिर से हमें सेंटर रेक्टेंगल लेना, मैंने यहाँ से सेंटर रेक्टेंगल लिया और देखिए बीच में यहाँ क्लिक किया और अंदाजे से एक रेक्टेंगल बनाया। एस्केप दबाकर कमांड से बाहर निकले। देखिए ये जो डायमेंशन है ये हमें नज़र आ रही है। डबल क्लिक किया इस पर, इसे हम कर देंगे ट्वेंटी फाइव और जो यहाँ से इसकी लेंथ नज़र आएगी हमें, देखिए लेंथ तो इसमें नज़र नहीं आ रही, क्यों? क्योंकि ये देखिए ये दोनों सेम यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो यहाँ से जाएंगे डायमेंशन पर, एक क्लिक इस लाइन पर किया और स्क्रॉल बटन को पुश किया, देखिए इसकी लेंथ यहाँ दिखाई देने लगी। अब यहाँ पर ये देखिए तीन चीज़ें आ रही हैं, 25, 25 और इक्वल लेंथ। हम इक्वल लेंथ वाला जो कंस्ट्रेन है इसे डिलीट कर देंगे। तो अब हम इस लाइन की लेंथ को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से मैंने 40 पर क्लिक किया। <clears throat> अगर ये तो उस केस में होता जब दोनों हम सेंटर रेक्टेंगल बना रहे थे तो दोनों जो उसकी कॉर्ड्स हैं वो सेम हो जाएं, इस केस में था ये। अगर सेम नहीं होती है तो हमें दोनों डायमेंशंस दिखेंगी, हम दोनों को सिंपली जैसे टेक्स्ट पर डबल क्लिक करके चेंज कर सकते हैं तो वैसे कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर ऐसा हो गया था कि हमें दोनों ही जगह लेंथ और विड्थ सेम हो गई थी, तो इसकी वजह से हमें एक कंस्ट्रेन, इक्वल लेंथ वाले कंस्ट्रेन को डिलीट करना पड़ा। तो यहाँ से आगे हम बढ़ते हैं। अब यहाँ से देखिए डायमेंशन पर जा रहे हैं और ये डायमेंशन मुझे दिखाई दे रही है, देखिए इसे इसे करते हैं पाँच, और इस तरफ से भी देखिए एक क्लिक इधर इस एज पर और एक क्लिक इस लाइन पर और स्क्रॉल बटन को पुश किया, देखिए डायमेंशन दिखाई देने लगी, इसे भी कर दिया पाँच। ओके, तो देखिए इस तरह से ये हमें नज़र आने लगा। अब यहाँ से हम ओके पर क्लिक करेंगे और कंट्रोल के साथ मैंने डी प्रेस किया, देखिए डिफ़ॉल्ट ओरिएंटेशन इस तरह से मैं नज़र आने लगा। यहाँ से हमने इसकी साइड को फ्लिप कर दिया, ये देखिए नीचे अब इसमें एक पॉकेट जैसी बनती हुई दिखाई दे रही है। इस डेप्थ को हम कर देंगे थर्टी, थर्टी टाइप करके एंटर प्रेस किया। इसके बाद यहाँ से ये ऑप्शंस में जाते हैं तो देखिए ये ऐड टेपर आता है, ऐड टेपर का ऑप्शन है, इसको क्लिक किया हमने। यहाँ से अब हम इसमें ड्राफ्ट दे देंगे दस डिग्री का। ये देखिए इस तरह से ये टेपर्ड जो है कैविटी टाइप की बन जाएगी, जैसे कि आइस ट्रेज में होती है। अब इसके बाद हम यहाँ से देखिए जब हमने डायरेक्शन चेंज किया था तो ये मटेरियल रिमूवल का ऑप्शन अपने आप ऑन हो गया था। ये देखिए इसमें कैविटी बनती हुई नजर आ रही है और यहाँ से ओके पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से देखिए ये कैविटी बन जाएगी। अब हमें रेडियस देनी है। यहाँ से अब हम क्या करते हैं, राउंड कमांड को यूज़ करेंगे। यहाँ पर वैल्यू पहले दे देते हैं 2.5। ओके, अब देखिए एक दो तीन और ये चार। ये चारों एजेस जो हैं इनको 2.5 का रेडियस दिया हमने। इसके बाद ये एज, इसके बाद ऐसे ही ये, इसके बाद इस तरह से ये चारों एजेस जो हैं इनको हमने 2.5 का रेडियस दे दिया। एक क्लिक, ये गलत क्लिक हो गया, कंट्रोल जेड किया मैंने, फिर से आ गए हम उसी पोजीशन पर। अब मैंने इस एज को क्लिक किया, इस एज को क्लिक किया, इस एज को क्लिक किया और इसके बाद ये जो बची हुई है ये एज को क्लिक किया। देखिए जितनी साइड्स थी इसमें सारी फिलेट हो गई, ओके पर क्लिक कर दिया। देखिए इस तरह से हमें दिखाई देगा। अभी काफ़ी देखने में अच्छा लग रहा है। इसको क्या करते हैं, इसकी विजुअल स्टेट चेंज करते हैं। हम यहाँ से कर देते हैं इसे shaded with edges. Shaded with edges पर क्लिक किया तो देखिए अब हमें इस तरह से ये दिखाई देने लगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम इसे पैटर्न कर लेते हैं। यहाँ से पैटर्न कमांड, पैटर्न के लिए हम क्या करेंगे, हमें देखिए एक साथ हमें एक्सट्रूड टू भी चाहिए और उसमें जो हमने राउंड कमांड यूज़ की है वो भी चाहिए। हमने इन दोनों पर क्लिक किया। दोनों पर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आता है ग्रुप का, क्रिएट अ लोकल ग्रुप। हमने इस पर क्लिक किया तो ये लोकल ग्रुप एक बन गया। मतलब कि ये जो दो कमांड हमने एग्जीक्यूट की थी, एक जो पॉकेट बनाई थी और एक जो इसके चारों तरफ हमने रेडियस दी थी, ये अब देखिए ये जब हमने दोनों कमांड्स को इकट्ठा एक ग्रुप में जो है वो ऐड कर दिया। देखिए यहाँ से अगर हम इसे एक्सपेंड करेंगे तो एक्सट्रूड टू और राउंड वन ये दोनों चीज़ें हमें इसमें मिल जाएंगी। अब हमें अगर इसे पैटर्न करना होगा तो हमें इन दोनों को अलग अलग सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं, हम सिर्फ लोकल ग्रुप जो है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से पैटर्न ये ले लिया, ज्योमेट्री पैटर्न। अब यहाँ से हमें लेना क्या है, डायरेक्शन। डायरेक्शन में मैंने पहला डायरेक्शन तो ये वाली एज ले ली। देखिए इस एज पे क्लिक किया तो ये डायरेक्शन इस तरफ आ रहा है। यहाँ से हम इसे ये देखिए फ्लिप कर देंगे तो ये एरो उस तरफ नजर आने लगेगा। अब इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस हम ले लेंगे 50। 50 टाइप करके एंटर प्रेस किया और इसके बाद हम क्या करेंगे कि ये वाला, ये देखिए click here to add item यहाँ पर आ रहा है, मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ देखिए, और उसके बाद अगली एज मैंने ये वाली ले ली। ओके, इस एज पर क्लिक किया। अब यहाँ पर जो है मैंने इसे ले लिया, कितना यहाँ ले लेते हैं 8, और इसको फ्लिप करके डायरेक्शन चेंज किया। यहाँ पर सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हमने ले लिया 32 और उसके बाद हम यहाँ से ओके पर क्लिक करेंगे। ये देखिए इस तरह से ये पैटर्न होकर हमें दिखाई देने लगेगा। तो चलिए अब आगे हमें इसमें क्या करना है वो देखते हैं। अब हम इसमें शेल कमांड यूज करेंगे। देखिए शेल कैसे यूज करेंगे, मैंने शेल पर क्लिक किया। ओके, यहाँ पर जो थिकनेस है इसे हमने ले लिया 1 mm। ओके, 1 mm लेने के बाद एक क्लिक यहाँ पर, एक यहाँ कंट्रोल दबा लेते हैं हम, कंट्रोल मैंने दबाया हुआ है, कंट्रोल की प्रेस किए रहना है हमें, और घुमाने के बाद एक क्लिक नीचे, इसके बाद एक क्लिक यहाँ। जितनी भी साइड्स हैं ये हमें रिमूव करनी है। ओके, और यहाँ से ओके पर क्लिक कर देंगे तो ये देखिए आपका आइस ट्रे तैयार हो जाएगी। इसके बाद भी हमें इसमें कुछ काम करने हैं, जैसे कि ये साइड्स जो हैं इनको हमें राउंड करना है। मैं यहाँ से राउंड कमांड पर क्लिक कर रहा हूँ। अब यहाँ पर वैल्यू ले ली मैंने कितनी, पाँच एम एम, और इन साइड्स को एक एक करके एक क्लिक इधर, इसको यहाँ घुमाया हमने, जूम किया। देखिए जूम कर लेने से गलती होने के चांसेस कम रहते हैं हमें। अगर बीच बीच में हम जूम कर लें तो हमारे लिए काम आसान हो जाता है, सिलेक्शन बहुत आसान हो जाता है, नहीं तो गलती होने के चांसेस रहते हैं। ये देखिए ये पाँच एम एम का रेडियस मैंने चारों कॉर्नर्स पे दे दिया। अच्छा, इसके बाद आगे का काम क्या है देखिए। ओके, आगे हमें इसके चारों तरफ एक फ्रेम बनाना है। देखिए यहाँ पर अभी ये उतना ज़्यादा ये कहिए कि इसमें स्ट्रेंथ नहीं है, इसमें एक फ्रेम बनाना होगा हमें। तो वो फ्रेम बनाने के लिए हम स्वीप कमांड को यूज़ करेंगे। स्वीप बनाने से पहले हम एक ट्रेजेक्ट्री बना लेते हैं। तो ट्रेजेक्ट्री हमें बनानी होगी एक प्लेन पर। पहले तो मैंने देखिए स्केच पर क्लिक किया, प्लेन हम ले लेंगे ये वाला। ये देखिए ये जो सरफेस है ये सरफेस हमने ले ली। स्केच पर क्लिक किया, यहाँ से स्केच व्यू पर क्लिक किया तो देखिए हमें नजर आने लगा। अब हम लेंगे यहाँ से प्रोजेक्ट कमांड। मैंने प्रोजेक्ट पर क्लिक किया, यहाँ से ले लेंगे हम चेन, एक क्लिक इधर, एक क्लिक इधर। ये देखिए इस तरह से ये पूरी चेन सेलेक्ट हो गई। अब यहाँ से हम ले लेंगे क्या, एक्सेप्ट। एक्सेप्ट पर क्लिक किया और ये मैसेज आ रहा है यहाँ पर, end points of this chain are coincident, do you want to convert it to a loop? Yes, हमने इसे लूप में कन्वर्ट कर लिया और क्लोज कर दिया। देखिए ये एक ट्रेजेक्ट्री बन गई जो कि क्लोज है। यहाँ से हमने ओके पर क्लिक किया। ओके, ये देखिए ये एक स्केच तैयार हो गया। अब हम यहाँ क्या करेंगे, स्वीप कमांड पर जाएंगे। यहाँ से ये देखिए स्केच वन पर मैंने क्लिक किया और उसके बाद स्केच वन से ये सेलेक्ट नहीं हो रही है, हम यहाँ से इसी को ले लेते हैं। ये देखिए ये है ट्रेजेक्ट्री जो ग्रीन कलर से हमें नजर आ रही है। अब यहाँ से ये देखिए ये एक्टिव हो गया इतना पोर्शन। यहाँ पर आ जाता है ये क्रिएट और एडिट स्वीप सेक्शन, मैंने इस पर क्लिक किया और यहाँ से स्केच पर क्लिक कर दिया। अब देखिए यहाँ पर हमें एक स्केच बनाना है। पहले तो ये पॉइंट से अब यहाँ पर डायमेंशंस दे देते हैं। इसको हमने कर दिया वन एम एम, ये भी कर दिया वन एम एम, और इसे हम कर देते हैं चार, और इसे कर दिया हमने चार की जगह ये दो। ओके, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक जगह पर फिलेट दे देते हैं, एस्केप दबाए, कमांड से बाहर निकले। अब इनको फिलेट्स को चेंज कर देते हैं। ये पॉइंट फाइव फाइव नज़र आ रहा है, इसे हमने वन कर दिया, इसे भी वन की जगह इसे पॉइंट फाइव कर देते हैं, पॉइंट फाइव कर दिया। देखिए इसके बाद यहाँ से हम इसे इस स्केच को स्वीप करा देते हैं, ये फ्रेम बन जाएगा हमारे लिए। और यहाँ से ओके पर क्लिक किया हमने, ये देखिए इस तरह से ये एक फ्रेम बन गया। और यहाँ से मैंने ओके पर क्लिक किया, देखिए ये इसका विजुअल स्टेट चेंज कर देते हैं हम। ये देखिए ये इसका विजुअल स्टेट चेंज हो गया। अब इसका कलर भी चेंज कर देते हैं यहाँ से, व्यू अपीयरेंस, यहाँ से मैंने कलर ये ले लिया रेड। ये देखिए कितना रियलिस्टिक दिखाई दे रहा है और कितनी आसानी से बनता है। आप देख रहे हैं कि बहुत आसानी से, केवल कमांड्स का सही इस्तेमाल हमें आना चाहिए। बहुत इजीली ये देखिए बन गया। यहाँ से मैं इसके प्लेन्स भी ऑफ कर देता हूँ, ये प्लेन्स ऑफ कर दिए, स्पिन सेंटर ऑफ कर दिया। तो दोस्तों ये था ice tray in Creo Parametric 5.0। दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो प्लीज़ उसे कमेंट बॉक्स में डालें और मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thank you.